दो हज़ार उन्नीस में माननीय मुख्यमंत्री जी ने फैसला किया था कि हम सरकार में शामिल नहीं हैं। हमारी पार्टी आज उस स्टैंड पर कायम है माननीय मुख्यमंत्री जी के दो हज़ार उन्नीस के निर्णय। दो हज़ार उन्नीस में जब मुख्यमंत्री जी ने फैसला किया था तो हम सब लोगों से उन्होंने परामर्श किया और हम सब लोगों से परामर्श करने के बाद मुख्यमंत्री जी ने अवगत करा दिया था कि हम शामिल नहीं होंगे। तो मुख्यमंत्री जब किसी को अधिकार देते हैं, केयर टेकर जब बनाते हैं, तो उसमें हस्तक्षेप नहीं करते।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दो हज़ार उन्नीस में ही फैसला कर लिया था कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में वो शामिल नहीं होंगे और ना ही उनके पार्टी के तरफ से कोई शामिल होगा। मगर दो हज़ार इक्कीस में RCP Singh जब राष्ट्रीय अध्यक्ष थे जेडीयू के, वो मंत्रिमंडल में शामिल हो गए। ये बात हम नहीं कह रहे हैं, ये बात जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh कह रहे हैं। और यह भी कहते नजर आ रहे हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब किसी को केयर टेकर बनाते हैं तो उनके कार्य में हस्तक्षेप नहीं करते, और वो कैसे मंत्रिमंडल में शामिल हुए, किन परिस्थितियों के मुताबिक RCP Singh केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हुए, इन तमाम चीजों का जवाब RCP Singh ही बेहतर दे पाएंगे। एक बड़ा सवाल खड़ा कर रहे हैं और साफ साफ लफ्जों में कहते नजर आ रहे हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दो हज़ार उन्नीस में ही फैसला कर लिया था कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में वो शामिल नहीं होंगे। उसके बावजूद दो हज़ार इक्कीस में जब RCP Singh को बागडोर सौंपा गया जेडीयू का, यानी कि राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया, उस दरमियान RCP Singh केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हो गए। किस तरीके से कटाक्ष कर रहे हैं, बड़ा सवाल खड़ा कर रहे हैं जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh. सबसे पहले आप वो सुनिए।
नीतीश कुमार जी नीतीश कुमार जी अपने केयर टेकर को पूर्ण अधिकार देते हैं और इसी तरह इसी कारण से वो जब राष्ट्रीय महासचिव संगठन थे, पार्टी के का जब उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया तो कोई काम में उन्होंने हस्तक्षेप नहीं किया।
ये सोमवार को सांसदों की बैठक बुलाई गई है, इसके पीछे क्या मकसद है? क्या
मुझको नहीं जानकारी है, हम अभी आए हैं, हमको कोई जानकारी नहीं, हमको नहीं मालूम है। हम अभी तो आए ही हैं, दिल्ली से उतरे हैं और हवाई जहाज से सीधे आपसे मिलने के लिए चले आए।
अभी तो ऑल ऑल is well, इसलिए कि अभी कल उपराष्ट्रपति का चुनाव हुआ, हम लोगों ने पूरी मुस्तैदी से वोट दिया। हमारे एक सांसद आदरणीय वशिष्ठ भाई बीमार थे, उनको भी हमने ले जाके व्हील चेयर पर वोट कराया। हम लोगों ने समर्थन दिया राष्ट्रपति के उम्मीदवार में भी, उपराष्ट्रपति के उम्मीदवार में भी।
Sir, why has Chief Minister skipped meeting today of Niti Aayog?
ये तो चीफ मिनिस्टर बताएंगे ना, उनसे जाके पूछिएगा।
अच्छा सर, आज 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 पी एम चौधरी जी ने कहा है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में जदयू शामिल नहीं होगी।
और मैं अभी जेडीयू मंत्रिमंडल में क्या के लिए हम शामिल, क्या जरूरत है, किस बात की आवश्यकता है? दो हज़ार उन्नीस में दो हज़ार उन्नीस में माननीय मुख्यमंत्री जी ने फैसला किया था कि हम सरकार में शामिल नहीं होंगे। हमारी पार्टी आज उस स्टैंड पर कायम है माननीय मुख्यमंत्री जी के दो हज़ार उन्नीस के निर्णय पर।
तो फिर दो हज़ार इक्कीस में शामिल क्यों?
दो हज़ार इक्कीस में जो शामिल हुए थे उनसे जाके पूछिएगा ना, क्योंकि वो बार बार ये कहते थे कि हम मुख्यमंत्री से पूछ के, अब मुख्यमंत्री उनका खंडन करते हैं। तो इसलिए ये सवाल मनीष जी आप उनसे पूछिए जो दो हज़ार, क्योंकि हमने अभी कहा कि मुख्यमंत्री जब किसी को अधिकार देते हैं, केयर टेकर जब बनाते हैं तो उसमें हस्तक्षेप नहीं करते। अब वो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में उन्होंने यह फैसला किया। दो हज़ार उन्नीस में जब मुख्यमंत्री जी ने फैसला किया था तो हम सब लोगों से उन्होंने परामर्श किया और हम सब लोगों से परामर्श करने के बाद मुख्यमंत्री जी ने अवगत करा दिया था कि हम शामिल नहीं होंगे। अब दो हज़ार इक्कीस में वो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, उन्होंने क्या फैसला किया, किन परिस्थितियों में फैसला किया, ये इसका उत्तर बेहतर वो बता सकते
तो क्या ये मंत्रिमंडल में शामिल होना ही सबसे बड़ा गुनाह था RCP Singh का, इसीलिए उन्हें ये सजा दी गई, उन्हें दोबारा राज्यसभा नहीं दोबारा नहीं भेजा गया?
हैं। इसमें कोई सजा हो गया, सजा होता है पार्टी के अंदर कोई भी टिकट मिलता है किसी को, किसी को टिकट नहीं मिलता है तो पार्टी के अंदर उसको इंतजार करना चाहिए दो साल के बाद।
तो उन्होंने गलती की
आप इसको सजा बोल रहे हैं, सजा थोड़ी होता है। पार्टी में दूसरे साथी को भी मौका मिलता है ना।
नहीं, तो उनको क्या?
अब राज्यसभा में एक सीट है तो पार्टी का दूसरा साथी को भी मौका मिलना चाहिए ना कि एक ही आदमी कंटिन्यूअस चलता रहेगा। हमारा स्ट्रेंथ हो गया एक का, तो हमारा एक का स्ट्रेंथ हो गया तो किसी और साथी को मौका मिला।
तो आपने सुना जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दो हज़ार उन्नीस में ही फैसला कर लिया था और तमाम नेताओं के साथ विचार विमर्श हुआ था कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में वह शामिल नहीं होंगे, मगर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने केयर टेकर बनाया RCP Singh को। RCP Singh जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने गए और दो हज़ार इक्कीस में केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हो गए। परिस्थितियां क्या थी, किन परिस्थितियों के अनुसार RCP Singh केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हुए, ये तमाम सवाल अब जेडीयू के तरफ से पूछा जा रहा है। और यह भी पूछा जा रहा है कि जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दो हज़ार उन्नीस में यह स्पष्ट कर दिया था कि मंत्रिमंडल में वह शामिल नहीं होंगे, उसके बाद दो हज़ार इक्कीस में किन परिस्थितियों के अनुसार RCP Singh ने यह डिसीजन लिया था। खैर, अब RCP Singh बगावत की राह पर हैं, जेडीयू निशाना साधने से भी पीछे नहीं हट रही। live cities के साथ बने रहें। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब कर ले। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।